यार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपको ओल इंडिया इंस्टीट आफ मैडिकल साइंस यानि कि एमसु बोपाल के अंदर जो इनुविस्टी इसके बारे पूरा डीटेल से आपको जानकारी देने वाला हूं तो यहां पर हम बात करेंगे टोप 5 कोर्स के बा सब्सक्राइब करना चाहिए तो आप लोग बिलकुल आसानी से यहां पर MBBS कर सकते हैं MBBS काफियत सा कोर्स माना जाता है इन फ्यूशर पर आप कितना भी कमा सकते हैं यानिकि लाइफ टाइम आपके लिए यहां पर सैटिफाइड हो जाता है कि यह इतना कमाना है आप को इत मेडिकल वाली स्टूडेंट है जो साइन साइट यहां पर मेडिकल वाले स्टूडेंट और उसके साथ साथ आपको नीट का एक्जाम के लिए करना होगा अगर आप लोग इन दोनों टेस्ट में पास हो जाते हैं तो आप MBBS बिल्कुल आज़ानी से कर सकेंगे बात करते हैं आप BSC के अगर आप लोग BSC करना चाहते हैं BSC के लिए आपको सिंप्ली पलश्टू पास होना चाहिए पलश्टू के साथ साथ PCM होना चाहिए अगर आप लोग यहांसे BCA BSC कर सकते सोई अगर आप लोगों सोचा कि आपको PhD करनी चाहिए आप काफी टाइम से सोच रहते कि PhD के लिए आपको यहांपर क्या करना होगा तो PhD करने के लिए simply आपको यहांपर पॉस्ट्ट gārduyation पास होना चाहिए अगर आप लोगों ने पॉस्ट्ट g distintos क्लिर कर रखे हैं तो आप PhD बिल्कुल असानी से यहां पर कर पाएंगे कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं हो सकती अब बात करते हैं MD की अगर आप लोग MD कोर्स करना चाहते हैं तो आप यहां से कर सेकेंगे तो इसके करने के लिए आपको post graduation में 50% नंबर चाहिए होंगे इसके साथ नीट पीजी का exam के लिए करना होगा यानि कि आपको MD करने के लिए post graduation के साथ साथ यानि कि post graduation complete होना चाहिए लेकिन उसके साथ साथ आपका जो नंबर है वो 50% कम से कम होना चाहिए और उसके साथ साथ आपको एक NET, NET और PG का एक्जाम क्लियर करना होगा अब बात करते हैं MS की अगर आप लोग MS करना चाहते हैं तो आप लोग बिल्कुल असानी से MS कर सकेंगे तो इसके लिए आपको ग्रेजियोशन बित 50% यानिकि ग्रेजियोशन पास होना चाहिए उसके साथ साथ आपको नीट का एक्जाम क्लियर करना होगा नीट PG का अगर आप यह एक्जाम क्लियर कर लेते हो तो बिल्कुल असानी से आप यहां पर MS कर सकते हो MS करने के लिए यह कंडिशन रखी गई है MS को थोड़ा सा ध्यान से देख लिए यह कंडिशन आपके हर जगे मिलेगी तो प्लीज यार इतनी जैनकरी देनी ती इस वीडियो में तो प्लीज यार वीडियो को लाइक कर लिजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि मैं इस त्रिकी जैनकरी आपको देता रहू तो अफिले हूँ आप फिर मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में तो देख लिए नमसकार जैन